अस्सलाम वालेकुम to everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक और खैरियत से होंगे।
मैंने कहा पूरा नेक्स्ट लेनी है ये
तो जी आज का vlog groceryshopping से स्टार्ट कर रही हूँ। जैसे कि आप सबको पता है न्यू मंथ स्टार्ट हो चुका है, हर घर में groceryshopping की जा रही है। तो हम लोग भी आज सुबह नाश्ता वगैरह करने के फ़ौरन बाद ना आ गए थे शॉपिंग मॉल में। तो यहाँ पर देखें जी अचार की बहुत सी वैरायटी थी, लेकिन मुझे पर्सनली जो है ना वो मिर्चों वाला अचार बहुत मज़े का लगता है। तो यहाँ पर मैंने मिर्चों वाला अचार लिया था अपने लिए और साथ साथ ही शॉपिंग हो रही है। और सुबह में ही हम निकल आए थे क्योंकि मैंने कहा कि फिर घर जाकर चीज़ें वगैरह भी समेटनी होती हैं तो फिर टाइम का पता ही नहीं चलता। तो खैर ये मेट्रो जो है ना हमारे घर के बिल्कुल पास है, यहीं से हम लोग अपना जो है ना grocery लेते हैं और बड़ी आसानी है भाई हमें तो आ, हमारे घर के पास ही है, बाइक पर दो से तीन मिनट लगते हैं। तो बस यहाँ पर हम लोग आकर शॉपिंग कर लेते हैं। अच्छा जी अभी हम लोग बस अब जा रहे हैं घर वापस, तो काउंटर पर बिल बनवाएंगे और उसके बाद चलेंगे घर और घर जाकर आपसे फिर मैं मुलाकात करती हूँ। तो जी अभी हम आ चुके हैं घर वापस। जैसे घर आई हूँ स्टोव ऑन करके देखा तो गैस आई हुई थी, तो फिर मैंने फ़ौरन से जो है ना यहाँ पर चने वॉश करके तो इसको चढ़ाने लगी हूँ, क्योंकि रात भर ये मैंने भिगो के रखे हुए थे। आज मुझे बनाना था चना पुलाव, थोड़ा सा चिकन भी इसमें ऐड करूँगी और चावल बनाऊँगी दोपहर में। तो मैंने कहा कि चलें गैस तो आ गई है तो फटाफट से पहले चनों को बॉयल करने के लिए रख देती हूँ क्योंकि दस पंद्रह मिनट लग जाने इनको बॉयल होने में भी। तो बस यहाँ पर मैं प्रेशर में चने वगैरह डाल कर और साथ में नमक डाल कर ना और पानी डाल कर तो बस इसको मैं प्रेशर लगा दूँगी। उतनी देर में मैं बाकी के काम कर लूँगी, यानी कि अपनी grocery वगैरह जो है वो सारी समेट लेती हूँ। अच्छा कल मैंने लगाई थी वॉशिंग मशीन और जैसे ही मैंने कपड़े फैलाए ना तारों पर तो साथ ही पाँच से दस मिनट के बाद इतनी तेज़ बारिश शुरू हो गई, तो मुझे कपड़े जो हैं वो उतारने पड़ गए और मैं इतनी परेशान हुई क्योंकि आपको पता है कि अगर कपड़े गीले हों तो उनमें ना स्मेल पैदा हो जाती है। फिर मैंने अपने सारे रूम्स में ना कपड़े फैला दिए थे और रात भर जो है ऐसे ही फिर रूम्स में ही पड़े रहे हैं और ड्राई हो गए थे। लेकिन आज जो है ना अच्छी खासी धूप निकली तो फिर मैंने फटाफट से सारे कपड़े भी ना घर आकर तारों पर फैलाए ताकि अगर थोड़े बहुत गीले हैं तो वो भी ड्राई हो जाएं। और गीले कपड़ों में से भाई बहुत अजीब सी स्मेल आती है, ख़ास तौर पर गर्म कपड़ों में से, तो इनको धूप लगवाना ना ज़रूरी होता है। और मुझे जो है ना इस चीज़ का बड़ा वहम सा हो जाता है। और ये देखें धूप बड़ी अच्छी सी आज निकली हुई है, तो बस सारे कपड़े मैं धूप में फटाफट से फैला रही थी ताकि अच्छी तरह से ड्राई हो जाएँ। सर्दियों में बस एक यही मसला है कि कपड़े ड्राई नहीं होते, बाकी जो है ना सर्दियाँ हर लिहाज से अच्छी लगती हैं। अच्छा यहाँ पर फिर मैंने सारी grocery वगैरह समेटी। यकीन करें किचन में इतना ज़्यादा मेस हो गया था, चीज़ें इधर उधर सारे काउंटर्स वगैरह पर। मैंने कहा मैं वीडियो में क्या दिखाऊँ आपको, इतना मैसी किचन हुआ हुआ है। फिर मैंने फटाफट से सारी grocery समेट कर।
तो अब मैंने अपना कैमरा ऑन किया है कि चलो vlog बनाना दोबारा से स्टार्ट करूँ। तो यहाँ पर अंडों वाली ट्रे भी मैं फ्री कर रही थी, अंडे मैंने टोकरी में लगाकर फ्रिज में रख दिए हैं और साथ में जितनी भी चीज़ें रीफ़िल करने वाली थी उन सबको मैंने रीफ़िल किया। और आपको पता है कि यही काम करते करते काफ़ी टाइम लग जाता है और grocery को आ, सेट करना और चीज़ें सारी रीफ़िल करनी, तो भाई शाम ही हो गई थी <laughs> काम करते करते। अच्छा तो खैर अब यहाँ पर सारा काम जो है वो तकरीबन कंप्लीट हो चुका है। अब सिर्फ़ और सिर्फ ना मेरा रह गया था, आ, मैंने मसाला बॉक्सेस जो है ना वो रिफ़िल करने थे। अच्छा मसाला बॉक्सेस मेरे ना कैबिनेट में ही पड़े होते हैं। आपने देखा होगा कि मैंने कभी भी किचन के काउंटर पर नहीं इनको रखा क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा मेस लगता है मुझे, तो मैं इनको ना कैबिनेट में ही रखती हूँ। बस जब भी मैंने इनको रीफ़िल करना होता है उस वक्त निकालती हूँ तो इनको वॉश कर लेती हूँ। अच्छा इनको वॉश करना भी ना बहुत ज़रूरी है। जब भी आपने अपने मसाले जो है ना इनमें रीफ़िल करने हैं तो इनको अच्छी तरह से ना एक मरतबा लाजमी वॉश कर लिया करें। इस तरह से ये बैक्टीरिया फ्री भी रहते हैं और आपके मसाले भी ख़राब नहीं होते। तो इस तरह से मैं ना छोटे छोटे बर्तनों में ना सारे इनके जो मसाले हैं ना निकाल लूँगी, जो थोड़े थोड़े मसाला रह गए हैं निकाल कर, तो फिर मैं इनको अच्छी तरह से ना वॉश कर लूँगी और उसके बाद फिर मैं ये वाले भी मसाले डाल दूँगी इनमें और जो न्यू मंगवाए हैं वो भी फिर इनमें डाल कर इनको रिफ़िल करके रख दूँगी। हर महीने मसाला बॉक्सेस की लाजमी cleaning किया करें, यानी कि इनको अच्छी तरह से ना वॉश कर लिया करें। और अगर आप इनको वॉश नहीं ना करते, इनका ख़याल नहीं रखेंगे तो ये एक से दो सालों में इतने ज़्यादा जो है ना वो पुराने लगने लग जाते हैं आपको। तो इस तरह से ना इनको अच्छी तरह से साफ़ करके रखें ताकि आप जब भी आप निकालें आपको न्यू ही लगें। और ये मेरे बॉक्सेस को तकरीबन तीन साल हो चुके हैं, अभी भी मैं यूज़ कर रही हूँ, बिल्कुल ठीक हैं और बिल्कुल न्यू लगते हैं ये। तो बस यहाँ पर इनकी मैं अच्छी तरह से अब आ, मैंने वॉश तो कर ली हैं, तो बस इनको मैं रख रही हूँ ताकि ये ड्राई हो जाएँ। अच्छा तो आज मेरी हेल्पर की भी छुट्टी है, उसने नहीं आना क्योंकि आज संडे है, संडे वाले दिन वो लाजमी छुट्टी करती हैं। तो आज मुझे अपने घर की cleaning भी करनी थी, बस अभी किचन के कामों से फ़ारिग होकर cleaning करूँगी और cleaning के बगैर एक दिन भी नहीं निकाल सकती क्योंकि बच्चे छोटे हैं, तो छोटे बच्चों वाले घर में आपको पता है बहुत ज़्यादा मेस हो जाता है, तो cleaning जो है ना वो लाजमी होती है। तो इसलिए फिर आ, मैंने फिर किचन के काम से फ़ारिग होकर फटाफट से फिर सारी सफाई की। तो बस इस तरह से आज का सारा दिन बहुत ज़्यादा बिज़ी गुजरा। और जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि आज मैं वाइट चना पुलाव बनाऊंगी, तो बस वो भी नहीं मैं बना सकी क्योंकि मसरूफियत इतनी ज़्यादा हो गई थी, तो फिर उसका प्रोग्राम भी मैंने कैंसिल कर दिया। तो मैंने कहा चलो फिर मैं पुलाव जो है ना वो शाम को बनाऊंगी। तो उतनी देर में फिर मैंने ना आलू रख दिए थे बॉयल होने के लिए, ताकि फिर मैं ना आलू के कटलेट्स बना लेती हूँ, वो भी मेरे बच्चे बहुत शौक़ से खा लेते हैं और जल्दी भी फिर बन जाते हैं। तो गैस बस थोड़ी देर के लिए ही थी, तो उतनी देर में मैंने फ़टाफ़ट से ना आलू जो है वो बॉयल कर लिए थे। यहाँ पर मैं इनको छील कर तो सारे मसाले वगैरह डाल कर ना तो इसके कटलेट्स अभी रेडी कर लूँगी। तो बस अभी बच्चों को यही बना कर खिला दूँगी, फिर शाम को जो है ना मैं फिर चनों वाला पुलाव बनाऊँगी। क्योंकि ना आ, मुझे अपना vlog जो है ना तकरीबन शाम तक कंप्लीट कर लेना होता है। आपको पता है कि सारा दिन मैं लगातार जो है ना अपना ये वाला काम कर रही होती हूँ। घर घर के यानी कि कामों के साथ साथ vlog का भी काम हो रहा होता है ना तो शाम तक मुझे ना इसको बनाकर कंप्लीट करना होता है, फिर एडिट करना होता है, फिर वॉइस ओवर करके आपके साथ शेयर करना होता है। तो उतनी देर में ना फिर मैं कहती हूँ कि जितना काम हो गया ठीक है, बाकी जो है ना फिर वो मैं आपके साथ vlog शेयर करने के बाद फिर लग जाती हूँ अपने काम पर। और vlog की भी ना समझ लें कि ट्वेंटी फोर आवर्स की ड्यूटी है जो हमें देनी पड़ती है। जिस दिन हम छुट्टी भी कर लेना उस दिन भी हमें लाजमी अपना vlog जो है वो साथ साथ बनाते रहना होता है। तो मैं बस यहाँ पर देख लें, अब मैं सारे मसाले वगैरह निकाल रही थी। ये मैंने जो होते हैं ना दालों के पैकेट, इस तरह से ना आधा आधा किलो के पैकेट हर दाल के मैं मंगवा लेती हूँ। ये मेरा महीना जो है वो ईज़िली गुजर जाता है। तो बस इन इन सब चीज़ों को भी इनकी जगह पर मैं सेट करने लगी हूँ और मसाला बॉक्सेस को रीफ़िल करने लगी थी। बस अभी थोड़े से ड्राई होने वाले रह गए थे। अच्छा मेरी प्यारी प्यारी बहनों को अगर मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाजमी लाइक का बटन प्रेस किया करें। जो मेरे चैनल पर न्यू हूँ वो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि मुझे वाई टी स्टूडियो से पता चल रहा होता है आप मेरे चैनल को वॉच कर रहे होते हैं, वीडियोस देख रहे होते हैं, लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं करते। तो सब्सक्राइब लाजमी किया करें और बेल आइकन प्रेस किया करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके मेरी वीडियो का, ताकि आपको अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे व्लॉग्स भी देखने को मिले, मोटिवेशन आपको मिले और साथ साथ मुझे भी वो मोटिवेशन मिले कि आप मुझे सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को पसंद कर रहे हैं। सो जी नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।